क्या आपको पता है कि इस दुनिया में एक ऐसा देश मौझूद है जहां पर 51 दिनों तक केवल रात ही रात रहती है और क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में एक ऐसा भी देश मौझूद है जहांके जेल भारत के होटल से भी ज़्यादा अच्छे होते हैं और तो और या बिक्सित देश होने के नाते यहां की जमीन की कीमत इतनी सस्ती है कि आप सुनकर चौक जाएंगे आज के इस वीडियो में हम फिनलैंड देश के बारे में कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट जानेंगे जो आपके सिर्क को भी चक्रा देंगे वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे रिक्विश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए So let's explore world to go जैसा कि आप सभी लोगों को तो पता ही होगा कि फिनलैंड देश उत्रिये पूर्वी यूरोप में रूस और स्वेडन के बगल में बसा दुनिया का बहुत ही खुबसूरत देश है और हाल ही में IUN की रिपोर्ट के मताबिक फिनलैंड देश दुनिया का सबसे खुसाल देश है इस देश की राधानी हलसिंगी है इस देश की करेंसी यूरो है एक फिल्लेंड यूरो की कीमत भारत के 85 रुपे के करीब होते हैं क्या आप जानते हैं कि फिल्लेंड देश दुनिया के सबसे बेश्ट बिक्सित देशों में से एक आता है और तो और यहां के लोगों का सारा जिम्मा यहां के सरकार उठाती है जैसे कि अगर आप बेरोजगार हैं तो आपके खाने पीने से लेकर आपके इस्टेडी और मेडिकल तक का खर्च सरकार को उठाना पड़ता है और फिल्लेंड देश की सबसे चोकानी वाली बात यहां है कि यहां पर ट्राफिक नियम को तोड़नी पर ज्यादा कमाई करने वाले से ज्यादा पैसे और कम कमाई करने वाले से कम पैसे का चलान किया जाता है जैसे कि अगर आप महीने के 5 लाख रुपे कमाते हैं तो आपसे 50,000 रुपे का चलान काटा जाएगा और वही पर अगर आप महीने के 5,000 रुपे कमाते हैं तो आपसे 5 रुपे का ही चलान काटा जाएगा क्या आपको पता है कि फिल्लेंड देश एक ऐसा देश है जहां पर 1,87,888 जीले हैं इसी वज़े से इसे रोमेंटिक ओफ दी लेंड कहा जाता है और तो और फिल्लेंड की कुल अबादी केवल 55,00,00 है जो कि यहां के छेतरफल के हिसाब से बहुत कम है इसलिए यहां पर एक के जमीन की कीमत केवल और केवल 80,000 रुपे के करीब है क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे पापुलर कमपनी नोकिया फिल्लेंड की ही कमपनी है और तो और एंग्री बर्ड जो आम लोग बच्वन में खेल दे देना वो गेम भी फिल्लेंड का बना हुआ है फिल्लें या तो ना के बराबर है क्या आप जानते हैं कि फिल्लेंड देश की जेल और यहां के जेल की फैसलिटी इतनी जबरजस्त है कि आप इस देश की जेल में घर बसाना ज़रूर चाहेंगे यहां की जेल भारत के तीन इस्टार होटल से भी अच्छे होते हैं जहां पर आपको LED TV से लेकर Mobile Wi-Fi की सुविधा भी दी जाती है मैं सोच रहा हूं कि इसे जेल कहूं या कुछ और क्या आपको पता है कि फिल्लेंड देश की Education System इतनी बेहतर है कि यहां पर बच्चों को Practically समझाया जाता है और इस देश में जब बच्चे 7 साल के होते हैं तो उसके बाद उनका admission लिया जाता है यही वज़ा है कि इस देश में हर कोई पढ़ने आना चाहता है यहां की सरकार फिनिस बच्चों को laptop से लेकर pencil तक का खर्च खुद सरकार उठाती है क्या आप जानते हैं कि फिल्लेंड देश का passport दुनिया के सबसे powerful passport में से एक है इस देश के passport से आप 187 को पता है कि फिल्लेंड देश की सबसे चुपाने वाली बात या है कि यहां पर बहुत सी ऐसी जगा है जहां पर रात 50 दिनों की होती है क्योंकि यहां पर 50 दिनों तक सूर्य दिखाई देता ही नहीं है या एक अदभुत नजारा होता है और तो और यहां पर आर्किटिक सर के पास करीब 23 गंटों तक सूरज नहीं डूपता है क्या गजब है यह सब कुछ इसलिए हो पाता है कि यह देश उत्री और दच्छडी धुरू दोनों पर आता है अगर आप फिनलेंड घुमने आना चाहते हैं तो आपको फिनलेंड सेंगेन वीजा लेना पड़ेगा जिसका चार्च लगबग 6,000 रुपे के आसपास है फिनलेंड की लड़कियां बहुत ही खुब सूरत होती है और सरमीली बिल्कुल नहीं होती है यही वज़ा है कि भारत के बहुत से लोग इस देश में साधी करने की सोचते हैं और बहुत से भारतिये इस्टुटेंट फिनलेंड भी आते हैं तो दोस्तो यह थी फिनलेंड देश के बारे में कुछ जबड़जयस फैक्ट्स आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और साथ में ये भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस देश पर देखना चाहते हैं अगर आपको यह वीड जदे जय हिंद वंदे मातरम